हेलो गाइज वेल्कम बैक टू दे यूटिप चैनल और आज किस वीडियो में हम बात करने जा रहा है रेलेटेट टू कोडल कॉलिंग हाउ टू माश्टर कोडल कॉलिंग कैसे सीखें और अपने बिजनिस को में सिल्स की बार कैसे लाएं अगर आपको आपकी कमपनी में या पर आपके बिजनिस में कॉम्टिटर का सबका बाप बनना है ना तो ये वीडियो आपके लिए मैं आपको 13 टिप्स देने वाला हूँ ज आप जितने भी कोल्ड कर देना हर एक अभी तक आप जितने भी तरीके स्कोल्ड कॉलिंग करते आयों न वह सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन होई जो आपको प्रॉब्लम आती है को लिक्वालिम तो ये तिरा टिप्स आपकी बहुत हमकरने वाली ठिक है ये आपको सेल् सबसे पहले की सबसे इंपोटेंट चीज सबसे बेसिक चीज भूल जाते हैं वो कि अपनी कंपनी का जो जिस कंपनी के क्या है और और किस बंदे के अपनी कंपनी की जो भी उसको किस तरीके सी प्रजेंट यह मेरे लिए एक हैल पॉल है अगर उस तरीके से काम करोगे न तो कभी भी आप सेल्ज नहीं कर पाओगे इस बात को अपनी दिमाग में बिठा लो अगर जब तक आप अपने प्रोड़क्ट और सर्विस की बेसिक से बेसिक डिटेल और एड़न्स से डिटेल जो कस्टमर को क कौन सा Calvin आपका किस तरीखे की नीड है उसकी तो उसको लिंक करके सो करना है कि इस तरीखे से यह प्रोडक्ट आपकीthing करने वाला है उसकी नीड को फाइंड करना है से उसके point को समझने के बाद सबसे Sole시면 है जब तक यह नहीं समझोगे ना आप लगे रहा रेजसार से ऐसा ऐसा कई कोई डया खाके जो समयदा नहीं वे प्रोड को भाय कर लेगा बट्ट आपको सबसे पहले समझा पड़ेगा आपके कंस्टुमर की निद्ट टिक है वह बाद हम समझेंगे पर फेले आपको अपके प्रोडक्ट को सभाजना पड़ेगा ठीक है सेकेंड रीसर्च और प्रोस्पेक्ट ठीक है दोको बहुत सारी कंपरी में क्या रहता है कि डिटेल डाटा दिये जाता ना तो दो तरीके दो या तीन तरीके दिये जाता है है ठीक है द फस्ट की उसमें सर्फ में स्ब्सक्राइब करने हैं को डिये ना क्या टिक है तो उसमें क्या रहता है कि आपको श्टार्डींस स rond books अंवandering के मृत가 तो उसका नाम थोड़ी देर से पूछना है आपको मतलब इस कंपनी बोला हूं सर आपको इस चीज की रिगार्डिंग कॉल किया है सर क्या भी आप प्री हो दो मिटट के लिए मैं आपको डरीलम बात करता हूं डियुक्त Yes तो आपको टाएम देने हुआ बोले मैं प्री नहीं हो अग क्या आपको 15 मिट बात कॉल करूं तो 300 टाम लोग दूसरी बार कॉल करना है क्योंकि अगर उसने call उठा लिया तो chances हैं 50% chances हैं कि आप product sale कर सकते हो वो उसके पीछे कारण क्या है क्योंकि cold calling में आप जितनी भी call कर रहे हो न ठीक है उसमें से 50% लोग तो call ही नहीं उठा दे इस spam नम्मर देखके call ही नहीं उठा दे तो इस चीज को समझो कि जो भी आपका call उठा रहे ना तो उससे अपको इस भी में बात करने की इसको product sale करना है ठीक है और उससे proper एकदम बार-बार caution मत पूछो हट बड़ा हट मत करो मतलब घबरा हो मत जितनी जानदा घबरा होगे cold calling के दोरान वो सामने वाला जो भी आपका prospect है जो भी आपका leads है वो घबरा जा relax डो के call करो तब result निकल गया आएगा ठीक है और दर किस बात का भाई सामने वाला क्या कर लेगा जाना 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 गाली देगा उससे जाना तो कुछ नहीं देगा और गाली भी क्यों देगा वो इतना फ्रीवी दो है वो है नहीं ठीक है तो आपको उस भी में बात करना है उससे डरना नहीं है और उससे detail निकल वानी है जतनी जानद आप detail निकल वाओगे उतना जानद आपके लिए helpful रहेगा ठीक है तो try करो कि उससे 4-5-10 minute call पर बने रहा हो पर दीर दीर आप product के बारे में भी company के बारे में भी बताते जाओ कि किस तरीके से आपकी company उनकी help करने वाली है ठीक है तो USB में आप आंगे बढ़ सकते हो और अगर आप खुद ही सोचते रहे कि क्या करना है क्या करना क्या करना है तो उस तरीके सीजें नहीं चलती सर मैं आपको clearly बता रहा हूं कि आपको जितना detail में बात करोगे उतना आप जान जाओगे ठीक है सामने बाला है फूकस करना है ठीक है और जो भी अपी तक time हो जास कि अगर कोई भी leads खराब हो जाए तो उससे अपना mind खराब नहीं करना आपको अगली call पर focus करना है और अगली call पर उतनी focus उतनी intensity उतनी energy के साथ call करना है क्यूंकि आपकी energy down हुई तो सामने वाला पता नहीं कि आप कौन बेटा है तो आपकी ना हाइड पता ना कलर पता ना आपको कितना education है तो वो सिर्फ call पर क्या देखता है आपकी अबाज आपकी अबाज बिकती है तो उस अबाज को थोड़ा दमदार बना के बात करनी है ठीक है अब जानतर लोग क्या करते है कि जो company जिस company में काम कर रहे ह यह पर किसीने particular कोई वी चीज़ है वो बता दी यह पर जैसकी अभी मैं आपको बताता हूं digital marketing के regarding क्या कर रहे हैं अभी मेरा student था यह digital marketing मुझे से सीख रहा था मैं बहुत कम लोग सब्सक्राइब मेरी वेन उनको सब्सक्राइब डिजिटल मार्केटिंग ठीक है तो ओ क्या मैंने बता थी कि अपने इस तरीके से नमबर आते हैं लीट्स आती है और calling करता है old calling से अच्छे निकाल तकते हो ठीक है तो अब मतलब बना स्क्रिप्ट बना है आगे क्या बोलना है बना स्क्रिप्ट बता कॉल करता है कॉल वो ऐसा नहीं कि 200 300 कॉल कर रहा है पर रिजल्ट कुछ निकल के नहीं आ रहा ठीक है और रिजल्ट क्यों निकल के भी आना क्योंकि उसके बास प्रॉपर स्क्रिप्ट नहीं है ठ वो बना तो मैं सोच रहा हूँ कि तो बहुत निया जान दर निकल के आया तो मैंने बुला भाई ऐसे काम नहीं चलता प्रोपर भी में में स्कुर्प्ट बना के काम करना ठीक है तो स्कुर्प्ट के लिए मैं बोला कि देख जिस तरी के तेरे प्रोड़क्त के तिक उस तीन चीए basic लेकर चलना है सामने वाले की नीड अपनी सर्विस के importance बेसिक से लिए एडवांस तक और साम तीसे और स्प्संप्ज़ें जिस बंदी को call कर रहा है उसको जरूरत है या नहीं तो सारी चीए लेकर चलने हैं तो उसे बोला मैंने ठीक है उसने proper way में अपने दोस्ते स्क्रिप्ट ली और उसको मॉडिफाय करके अपनी सर्विसेस के रिगार्डिंग उसने कॉल करने चालू किया आप बिस बास नहीं करोगे उसने फरस्ट डे में कर पांच राइल काले 300 कालिंग करके पर दीर-दीर करके इंप्रूब नकाले पांश ट्राइल मैं से उसने उसने तक किया पांच टाल मैंसे दोने मना कर दिया दोने नौट इंटरेश्ट बता दी बट एक क्लाइंट उसका कनबट हो गया और सिम प्रोसेस वह आज भी करता है और लग लग वह अपनी सर्विसेस प्रोडक्ट में बिसेस पेटी टू नाइंटी थाउजन रूपीज कमा रहा है औ बीबी यह कर रहा है इन दोर में ठीक है तो उस तरीके से आपको समझना पड़ेगा पैंसा बनाना इजी है ठीक है बट उसके लिए देखो आप जो भी कोल्ड गॉलिंग कर रहे ना जब तक आपके लिए आपके पास एक पावर पुल स्क्रिप्ट नहीं होगी ठीक है जिस इільки जो भी स्क्रिप्ट आप बना रहे हो और आपको कंप्री के द्वारत दी जा रही है यह अपर आपने कही से सीथ किये तो वह क्थम्रब को आपके प्रॉडक्र के रिगार्डिंग पूरी मौडिफाई कर देनी ठीक है आपको वो हमेशा उसमें चेंज करने पड़ेंगे और चेंज टाइम टू टाइम अपडेट करते रहो उसको और उसको फॉल्व करते रहो एक पैटर्न मना लो हां इस तरहीं को कॉल करना है तो उसमें में आप बहुत जांदा अभी जीतिन पॉइंट फॉलो कर लिए न तो आपने बहुत जांदा आपको जो सेल्स में आपकी बहुत बदले दिखने के लगजाएगा जाएगा ठीक है ओर्थ प्रैक्टिव एक्टिव लिस्निंग ठीक है करते कि आना हम हर आदमी के अ तो उस आदमी के साथ क्या होता है कि मैं आपको बताता हूँ कुछ इमद्ब भले भूख नहीं पड़ी बट्र यूडूब पे भूख समरी देखता है तीक उस बंदी के अंदर क्या कि रहता है कि वो सुनता नहीं वो सिर्फ तो टोटल क्या रहता है कि अपनी बात तरीके से बात कोरे सामने वाले गलत प्रूट्प करो करऊ भाले खोद गल्त वो ला उतनेContent से काम करता है कि काम कांड देखने में लगता है ठीक है बट होता है और रिजल्ट क्यों नहीं आता है क्योंकि बो प्रॉपर भे में को अप प्रेक्टिस नहीं करता एक्टिब लिस्निंग तो आप कभी भी किस्टुमर से रिलेटेड बात कर रहे हूँ या फिर रात को पुत्ते परिसान कर रहा है ठीकि चलो उनको छोड़िए मैं बागा गया हूं के दो मिट एक मिट करने दो कि दो में अगया हूं अगया है कि वह पुद्ध को बहान पड़ा आप आवाज गंदी आ तो आगए बारते हैं इसकी प्रैक्टिस एक्टिविस ने ठीक है जैसे कंपनी में आए कॉल करने यह कोल करनी है कोरेक्ट पापकी जो ओल कास्टमर्द रहा है जो पहले से कंपनी में काम करें जो एंक्पर को लگता है कि आपको बहुत पॉलो खर रहा है की बएक ही चीज बार बहुनゃवा है कैसी मिलेगा तिए अगरा प्रॉपर में हान कर देखिए अलग अलग देखो कंपनी में ऐसा नहीं कि आप अखेली होगे 10 बार 15 लोग होगे ठीक है तो आपको इस चीज को समझने पड़े कि आपको देखना पड़ेगा हर बंदा किस तरीकिया ला रहा है जो क्लाइंट ज्ट सब जयान रहा है जो क्लाइंट सब से कम ला कर रहा है ठीक है उनकी स्क्रिप्ट में कहांता है वो किस तरीके से बात कर रहे हैं क्या चीज़ पर फोकस कर रहे हैं वो किस तरीके से इंपोर्टेंस दे रहा है क्लाइंट को क्लाइंट से किस तरह कर रहा है ठीक है उनकी बे ऑप्टून क्या है कॉन्विडेंटली बात कर रहे हैं या पर काम होके बात कर रहे हैं या रिलेक्स्ट होके बात कर रहे हैं तो वो सारी चीजों को आपको फ्रॉपर वी में तो अब आप कॉल्ड कॉलिंग करना चालू कर दोगे यह चार पॉइंट फॉलो कर लिए ना आप प्रॉपर कश्टमर आपसे ना नहीं बोलेगा इतना कर लिया तो आप कॉल्ड मतलब उसने कॉल्ड फॉन उठाया वो तुरंद काटे का नहीं इतनी चीज़ फॉलो कर लिए पर तक कीटे कभी है बिल्ड रैपोर्ट कोई लिए एक मोमेंटम बात करने है ठीक है आपको फ्रेंडली वे में कॉइन ली उसको कॉइन बनाना है कि आप एक फ्रॉड नहीं हो ठीक है एक आप जैनुएन बंदे हो उस बंदे की तरह ठीक है तो प्रॉपर आपके इंट्रे लिए उसके फायदे के लिए और खुद के फायदे के लिए दोनों को बिन-बिन सिच्चुशन क्रियेट करनी है ठीक है हमेशा हर कॉल पर आने का ज़रू यह मतलम नहीं है कि आपको उसको प्रॉडक्ट और सर्विस भीचनी है जरूर नहीं वह आज प्रॉडक्ट आपके आप से बाई ना करे पर एक महींने बाद तो प्रॉडक्ट बाइख कर सकता है तो उस सेनैरियों में आपको चीज़ें लेकर चलना है उसकामने इसके साथ बात करनी है उस्पर विजन के साथ काम करना फिए अगर आप सोचो कि यह आज प्रॉडक्ट बाइख नहीं करा तो लैना और उसको डाल जाना आपको फॉलओन में अपते में हर अपते बात कर लो अगर एक वाक्त की वो ले तो यह आ्रिट मिलेंगे, अले। कपते बात कॉल करके बात करो तरे स्टार्ट करते हैं तो ऐसे आपको रिजल्ट मिलेंगे अगर आप प्रॉपर वे में कॉन्पिडेंटली सामने बारे को बात कर रहे हो तो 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 आप भी जैनुएन इंट्रेस्ट सो करो तो तो ऐसी क्लाइंट बनते हैं अगर आप सोच सारी लोग रहते हैं ऐसे कि उनकी सौ कॉल की नहीं नहीं होने होने और उनके पास पांच क्लाइंट के लिए ट्राइल आ गाए ठीक है जिसमें से एक दो क्लोज भी हो जाएंगे ठीक है अब बहुत सारी ऐसे भी लोग रहते हैं 200 कॉल 300 कॉल कर रहे हैं तब जाके उनके क्लोप में लेना रहे हैं तो उस भी में आपको काम करना है कॉंपिडेंटली ठीक है सिक्स हैंडल रिजेक्शन पॉजटिबली यह क्या रहता है कि जो जो कॉल्ड कॉलंग रहते हैं सेल्स वाले बंदें ठीक है 90 पर्षेंट लोग मतलब रिजेक्शन को फीली वह नहीं कर चुछ भू पाथे हेंडल और वो यह तो जॉब चोड़ देते हैं या वह काम चोड़ देते ले यह पर जो खुद का दंदा है जो भी सेट किए वो प्रोपर बंद कर देते हैं ठीक है रिजेक्शन हेंडल करना एक कला है ठीक है वो आपको सीखनी होगी और देख भाई थोड़ा बहुत मुझो नीच हो गया ठीक है तो उस चीज को आप आपके दिमाग पे मत बैटा हो तो चीजों को आप दिमाग पे बैटा होगे ना तो आंगे कि जो भी कॉल से ओने वाली है आँगे कि-जो क्लाइन आने बाले dopo आपके आएंगे ही नहीं ठीक है कुल्ड कॉलिंग के होता क्या है कि आपके आपने एक सू पच्पान एक सू साथ कॉलिंग करी ठीक है आज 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 की लाइस्ट कॉल करने जा रहे हो दो सो एक भी ठीक है तो अगर आप कॉल कर रहे हो ठीक है अगर आप नेगेट हो ठीक है और आप एनरजी के साथ बात करए जिससे ये मेरे को रज़ेंट दे पाएगा के मेरे काम कर पाएगा सभी तरीके से खुद में कंफिटन नहीं तो उस भी में आपको देखना हुगा तो प्रौपर बे में आपको पड़े जो हैंडल एक कि बार रेजَّक्ट हुए दो और रेजेक्ट हुए क्या हुआ तीन बार हुए बढ़ चौदी बार में तो क्लाइंट को करना ना तो उसको सरके उपर हाभी नहीं होने देना जान तो कुछ भी कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा ठीक है आप सिर्फ कॉल पर बात कर रहे हूं कि तो अब आप पर काल पर करना चाहते तो रजाक्शन हैंडल करना सीखना होगा ऐसे ही पैसे नहीं बनाई जा सकते आएसी ही पैसे नहीं मलते ठीक यसे यह की बहुत से मेरे साथ लिएढक हो है' तीन चार बार कि जो मेरा क्लाइंट है उसने मुझे समना कर दिया इस्टाइटिंग में उची नीच हो गई ठीक है बड़ा मैं उससे प्रॉपर फॉलॉप किया प्रॉपर में उसकी नीट समझी तो को एक मेरा डिजिटल मारें क्लाइंट था ठीक है उसने एक एजंसी की अपने यूटूब पर इंस्टेग्राम पर कर बाता था तीन महीने काम करने बाद एक लाग पच्वा लब एक लाग पैंसाट यह उसका रिजल्ट आया जीरो उसके 500 जानता सब फॉलॉवर नहीं बड़े ठीक है और जो जो पांस भी फॉलॉवर तो उन्होंने फिक वह भी गायब कर दिए ठीक है तो उस भी में रहा ठीक है तो उसका एक्स्पिरिंस बिल्कुल निल था जो कमेंट आती थी वह उनके गुरूप में जाए डाल देते पोस्ट और वहां से गुरूप में आस रहा के लोग कमेंट कर देते और साम गोड नाइस पर वीडियो उस 機會 श्याजा माज़ते लातीर से बभलती है लिए तो उसमें हम सारी सर्वेसे देठें इस्टेगाम से यूट थैस्वक ता सारी की सारी सियुविज दी जिसमें की आपको प्रापर भी में आपकी आपकी सो्सल्वश्लिंश को दो कि आता है उन्एन उसको सesz्षम जाया टिक है भूभ मेरी बात को समझा ठीक है उसने मेरे साथ एक अब नाइन एक अपता में एक अफ्ता फ्रीस दी उसको ठीक है सब आप देख लो एक अपते के बाद ऊसको रिजल्ट भी आए ठीक है उसनी देखा कि हम अगर आपको आपको काम हो चुका है हमने ट्राल दिया आपको आपका जो बोलाई थे कि सब लूटने के लिए बैटे हैं इस तरी के इस काम नहीं होता तो आपने हमारे काम देख लिया आप बताई क्या किया उस बंदे ने मेरे को तीन महीने का एडवांस उस दिन डाल दिया 45,000 टॉपीज ठीक है तो यह रहता है जितनी जाना आप आपके क्लाइट लाइब करें जो क्लाइट है उससे प्रॉपरली भी में रिस्पेक्ट के साथ और उसको रिजल्ट दे के काम करोगे ना तो आपके साथ काम करेगा बिन बिन सिच्चुशन क्रिएट करनी आपको अमेज़ा तो समने बाले का फायदा हो और आपका इस फायदा हो ठीक है हम आते हैं फोकस वन बैल्यू प्रोपोजिशन अभी हम बात कर रहे हैं तो बैल्यू दोगे ना आपके प्रोडक्ट आपके सर्वेज ठीक है जो भी आपके प्रोस्पेक्ट है उनको आपको समझ जाना पड़े है कि हमारे साथ इतनी सारे क्लाइंट काम कर चुके हैं हमने उनकी मतलब सब्सक्राइब कर रहे हो तो उसमें आपको आपके कस्टमर की नीड समझ नहीं होगी और उसकी लाइप में आप वैल्यू कैसे एड़ कर सकते हैं उसको इनपॉर्मिशन दो कि वह गल्लट डिजिजन न बना पाई है बहुत सारी कंपने बहुत सारी फ्रॉट्स भी करती है अब उनके वारे में इनफॉर्मिशन दो तर उस तरीकी के डिगरी में काम होते हैं ठीक है तो आपको भी पता होनी चाहिए ठीक है तो जितनी आपके क्लाइंट की लाइब में बैल्लियू अड़ करोगी ना उसको सब्सक्राइब तो जितनी जान्दा इनफॉर्मिशन दोगे तो उतनी चांस उतनी जान्दा चांस रहते हैं कि वह आपके साथ काम करें ठीक है अब एट पर आते हैं हैं हैंडल ऑब्जेक्शन बित कॉन्पिडेंस ठीक है अब देखो कूल्ड कॉलिंग करनी से पहले मैं आ क्लाइंट उदर से गोली मारेगा अब उससे आपको बचना है या पर उसको फेस करना है ठीक है तो उस तरीके देना फाइट चल लिए आप आपकी और उन्दानों की वह दूसरा यूव यूश करेगा आपको गराने के लिए प्रूडक्ट तुम्हारा खराब है आप बोलो साथ उनके साथ कर सकता हूं कम पैसे में कम दिला रहें और यहां बोहुत अधारी इंस हैं अ नहीं पहुत जितने बी ऊपजक्शन प्रॉडक्ट पीजाऊ इस ب हो रहे तो वो हरो एक कोशन का जवाब देना रहेगा और उनगे साथ किस त्रीकी स्काम करते हो वो सारी चीज прошлľus थे टेक्नोजी चीज़ को समझना पढ़ेगा आपको प्रॉपर वे में टूल को यूज करना रहेगा ठीक है जिसकी एक अभी चलता है सी आरेम चलता है कश्टूम चलता है कम्प्यूटर में आप इंस्ट्रोल कर लो उस वे में सौप्टर काम करता है वेब साइट पग्यार रहता तो उसके लिए प्रॉपर वे में आपको टेक्नलोजी का भी यूज करना है अपने सेल्स को इंक्रीज करने के लिए ठीक है ना कि सिर्फ देखो मुश्ट आप प्यूपल स्टार्टिंग बिजिस करते हैं सिर्फ मोबाइल पर ही मैंटिन करके चलते हैं ठीक है मोबाइल पर पास CRM आप आप नहीं कर सकते हैं तो आप एक MSXL की सीट बनाओ जिसमें फॉलो आप ट्राइल ठीक है और जो भी चीज़े रहते हैं कि आगले अपने से स्टार्ट करना चाहता है वो सारी चीज़े प्रॉपर वे में रहना चाहिए अपडेट होना चाहिए ठीक है आपकी इसकी नीट्स क्या है उसकी बॉंड्स क्या है वो सारी चीज़े आपको प्रॉपर वें करोगे ना तो सीखते रहोगे ठीक है ठेंट से इसमें स्टे जाते हैं उतना आपका कनपर्टिशन इंक्रीज होते जाता है जैसकी आपको स्टार्टिंग करने पर एक ट्राल निकलना तो यही नंबर इंप्रॉव होता जाता है दो से आप दस पर आओगे वंद्रा पर आओगे उस वे में आप कर पाऊगी तो सीखना इसके लिए आप बुक्स पढ़ सकते हों से रेलेटेटिडेडेगा मेनए भी बहुत सारी बुक्स एक्स्प्लेन कर रहें सैल्सरे डेाटिड पेचानीटीटर निकलियत है संटीसरे जह कर सकते हो और अफ्सक्रावावे और और बॉस्ट पढ़ सकते हो। ठीक है और और ट्रेशनिंग ले सकते हो। जाना कर सकते हो इसकिल्स से बड़ीते हैं जाना पढ़ियो ने जी आय की जितना जाना पैसे आप चाहितो और आपनिस नहीं कर दिया तो भाई सब पैसा कम आना ही बंद हो जाएगा ठीक है और 11 की सैट क्लियर गोल्स हमारे साथ क्या होता कि हम क्लियर गोल्स सेट नहीं करते हम मिनिमम अगेक्ड ने चलने पहली बात तो मैं सिर्द जाल्राइग अगर आप कोई भी कम्पनी में काम कर रहे हों कभी मिनिम Ein mortar लेकी मध्याओ या पर वहां थन्युद्ध या रह prim कि में अद्धाने हो gonna है तो पांदे और रुपे का लाघ में तारएट करें दो सिर्फ एक लाग रुपे सेल्स और यह लिए चोड़ा आई तो आप हमेज़ा फोकॉस करो कि आप जो इस वह प्रकॉस कि पहले तो महीने में हों दिए तीन आपका एड़ कर दो छह लाग में आपका कमिशन भी बने का आप प्रॉपर विम कमाओ भी पाऊगे और आप सीख भी पाऊगे और जितने जानता बेले एड़ करके अगर प्यूचर में लीकर चाहएं तो आप 20 लाइन आप को बिस और ब्रीजण लाना हे आको पीजस क्लाइट टाना तो उसके सबसे आपको आपको डिक ए इन्क्रीश करना होुए ठिक है और जितने जानद सब्सक्राइब करने के लिए मैंस भी बहुत जानदा करने हुए ठीक है तौल सीख फीड़बैक ठीक है आपका कस्टमर ओल्ड है उससे फीड़बैक लो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हैं आपके साथ काम नहीं करने चाहता फिर भी आप कर सकते हैं एक महीन सब्सक्राइब कर सकते ना यह उपलेख प्रोड़क्ट पर आप आपकी कनबर्टेशन पर आप अपने आपको बेटर करते जाओगे और उतना चांदा ही आप पेंसा कमाओ ठीक है थाटीन लाश्ट बटन और देलीस्ट जे मेरा फैबरेट है रोल प्ले ठीक है आप दिन में 15-20 मिन्ट निकाली है ठीक है आप आपके जो बी आपके मन में रहाएं पर कोई भी प्रवाप बांधा अफुशन जालें पूचेंगे आप उनका जवाब देना चालीकरो ठीक है जिसमें अगर आप अपने आपको डेली बे प्रैक्टिस करूँ न तो कोल्ड कॉलिंग के आप महारती बन जाओ फिर आपको कोई भी नहीं रोक सकता ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही आप सब समयते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अलविदा जैन बनने मातर हो